इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
क्या Pakistan
भारत को अपने हर मसले से नत्थी नहीं कर सकता, ना ही मिडल ईस्ट में कर सकता है, ना ही अमेरिका के साथ कर सकता है, और मेरे ख्याल में कुछ अरसे बाद चीन के साथ भी नहीं कर सकेगा। और इसमें इसमें मसला ये नहीं है कि Pakistan और भारत के जो मसाइल हैं वो कोई हल हो गए हैं या उनको हमें इग्नोर करना है या उसे हमने अंडरमाइन करना है, ये मैं नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि ये एक्सपेक्ट करना कि अगर तुम मेरे दोस्त हो तो तुम्हें उसके साथ कुट्टी करनी होगी, ये आज की दुनिया में मुमकिन नहीं है। और उसकी जो उसकी जो वजह है वो एक बिलियन लोगों की भारत की एक बड़ी इकॉनमी, ना सिर्फ बड़ी बल्कि एक फाल इकॉनमी जिसकी मुल्कों को जरूरत है। आ, मुल्क अगर भारत के करीब जाते हैं इसलिए नहीं जाते कि वो Pakistan से दूर होना।
लेकिन लेकिन मुझे डॉक्टर साहब ये बताएं, एक तरफ आपको तीन बिलियन भी आपसे दिया हुआ वापस में ले लिया उन्होंने टाइम से पहले, रोल ओवर भी उसमें था, तेल की आपकी फैसिलिटी सस्पेंड कर दी, फिर उन्होंने आपसे आ, India के अंदर यूएई और सऊदी अरेबिया मिलकर कोई बयालीस अरब बिलियन की सिंपली एक रिफाइनरी लगा रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर। आपके साथ जो सऊदी अरेबिया ने 20 बिलियन का वादा किया हुआ था इन्वेस्टमेंट का, वो भी बिल्कुल शेल्फ हो गया है। आप कह रहे हैं कि ये आइदर और नहीं है, ताल्लुकात जो से उनके इंडिपेंडेंट है, आपके इंडिपेंडेंट है, लेकिन हम देख रहे हैं कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया है। जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं वैसे वैसे India ऊपर आ रहा है और हर लिहाज से ऊपर आ रहा है। अभी जनरल अमजद शाह से भी मिलिट्री साइड की बात करूंगा तो क्लियरली हमें तो एक बड़ा क्लियर मैसेज मिल रहा है कि आप अपने फैसले करें, आप किधर खड़े में हैं, अगर हमारे साथ खड़े हैं तो खड़े हैं, वरना नहीं है आप।
नहीं, ये नहीं, मैसेज क्लियर है, लेकिन मैसेज क्या है? देखें, आपने जो अभी एग्जांपल्स दी उसमें जो Pakistan को उन्होंने दी वो इमदाद है, जो भारत उनके साथ कर रहा है वो उनकी वो इन्वेस्टमेंट है जिसमें इन ममालिक को फायदा है। जो Pakistan के साथ इन्वेस्टमेंट की भी बात होती है वो बहैसियत इमदाद होती है। और यहां हमें खुद सोचना होगा कि ये नहीं कि हमें किसकी जरूरत है, किसको हमारी जरूरत है। और अनफॉर्चुनेटली हमारी जरूरत सिर्फ तब पड़ती है जब कहीं जंग हो, जब कहीं मसला हो, जब कहीं कहीं कुछ और हो। That is why economics is important. हमें ये सोचना होगा कि हम इनको क्या दे सकते हैं। देखिए, आपकी सौ एक एक जुमला, सिर्फ एक जुमला, आपकी 300 बिलियन डॉलर की
शमशाद साहब, ये आप खत्म कर लें। जी जी जी।
मुकाबला ना किया करें क्योंकि India आपसे दस गुना बड़ा है। उसकी इकोनॉमी जो साइज़ है वो आपसे बहुत बड़ी है। दुनिया के लिए India की अट्रैक्शन अपनी है, लेकिन आपकी अहमियत है वो मुस्लिम दुनिया की एक लीडरशिप के किरदार से आपको दुनिया जानती है। ये भी मैं बता दूँ कि शुरू से चाहे सऊदी अरब बहुत बड़ी उसकी अहमियत है because of the holy shrines, लेकिन दुनिया में अगर कोई इस्लामी मुल्क जिसको रिकॉग्नाइज किया जाता है इस्लामी रियासत के ताकत के तौर पर, वो Pakistan है।
चल मैं तो आता हूँ, मैं सर आता हूँ वापस, मैं थोड़ा सा डिफेंस रिलेटेड चीज़ें भी पूछ लूँ।
और Pakistan की अपनी।
जनरल अमजद शुएब हमारे साथ हैं। जनरल साहब दो तीन चीज़ें बताएं, बड़ा इंटरेस्टिंग ये डेवलपमेंट हुई है। पहले इनके एनएसए जाते थे, पहले इनके डिफेंस मिनिस्टर वगैरह जाते थे, ये पहली दफ़ा है कि आर्मी चीफ गया है India का यूएई में भी और सऊदी अरेबिया में भी, और बड़ी एक्सटेंसिव उनकी मुलाकातें हुई। जब हम देखते हैं तो बहुत ज़्यादा डिफेंस कोऑपरेशन बढ़नी शुरू हुई over the last three four years. Joint naval exercises हुई सऊदी अरेबिया की India के साथ, India की यूएई के साथ हुई। अक्टूबर 2019 में मैं देख रहा था कि India सऊदी अरेबिया ने इस्टेब्लिश किया स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल। इससे पहले सऊदी अरेबिया की ये सिर्फ इंग्लैंड, यूके, फ्रांस और चाइना के साथ थी। यू India चौथा मुल्क है। फिर joint committee on defence cooperation 2018 में साइन होता है सऊदी अरेबिया का और India का, जिसके मुताबिक वो उनके आर्मी ऑफिसर्स जो से हैं अब इंडियन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स वगैरह में जाएंगे और ट्रेनिंग लेंगे। उससे पहले हमारे पास आते थे पीएमए में और सारा चीज़ें होती थी। फिर हमने देखा कि इनकी जो यहाँ भी बात हो रही है कि ब्राह्मोस जो से हैं मिसाइल सिस्टम, इसकी भी सेल की बात हो रही है यूएस के साथ, ये India और रशिया ने बनाया हुआ था। ये सारी चीज़ें हो रही हैं, हमें बहुत एक्सटेंसिव इनका इंटरेक्शन नज़र आ रहा है। तो क्या आ, आप कैसे देखते हैं अगर उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट हमारे से ज़्यादा अलाइंड हैं, अगर उनके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हमारे से ज़्यादा अलायंस हैं, उनकी मिलिट्री अलायंसेस जो पहले हमारी स्ट्रेंथ होती थी, अभी बाजवा साहब गए थे, डीजीआईएसआई गए थे जब सुना डैमेज कंट्रोल करने सऊदी अरेबिया, तो तब भी मोहम्मद बिन सलमान की उनसे मुलाकात नहीं हुई। ये बड़े अलार्मिंग सारे इंसिडेंट्स हैं। तो पहले तो हम सुनते थे कि यूएई और सऊदी अरेबिया से कोई भी ताल्लुकात ख़राब होंगे तो फ़ौज ठीक करवा लेगी, आप फिक्र ना किया करें। अब हम देख रहे हैं कि उस एरियाज़ में India बहुत ज़्यादा उसकी इंकर्जन आ गई है। क्या हमें परेशान होना चाहिए?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ऑप्टिक्स ऐसे ही है, बज़ाहिर यूं नजर आता है, लेकिन हमें कुछ थोड़े से हकायक सामने रखने चाहिए, और वो ये है कि इस खित्ते में, मिडल ईस्ट में और इन ममालिक में ख़ास तौर पे बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां आई हैं उनकी सोच में।
आप देखिए कि एक सोच पैन अरब होती थी और फ़लस्तीन के साथ बड़ी अटैचमेंट थी, वो तकरीबन ख़त्म हुई पड़ी है, नोबडी is bothered, उन लोगों की सोच ही बदल गई है। इसके अलावा इसराइल के साथ उनका जो उन्होंने अभी जो रिकग्निशन की है, मेरा ख्याल है सऊदीज भी तकरीबन कर चुके हैं। ये भी बहुत बड़ा एक तब्दीली है जो उनके उनको एक अलग डायरेक्शन में एक ऐसे ब्लॉक में लेके जा रही है। लेकिन सबसे बड़ा जो किस्सा हुआ वो है उनकी डाइवर्सिफिकेशन ऑफ इकोनॉमी। इन्होंने एक तो सऊदी अरेबिया को ओपन अप कर रहे हैं, वो प्योरली जो बड़ा एक एक बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की ऑर्थोडॉक्स किस्म की इस्लामिक सोच थी, उससे वो हट गए और इकोनॉमी को वो ओपन करने लगे हैं, यानी डाइवर्सिफाई करने लगे हैं ऑयल बेस्ड इकोनॉमी से और चीजों में। उसके लिए उनको आखिर कहीं मार्केट्स ढूंढनी है। इंडिया एक मार्केट है, कोई और भी मार्केट इसी तरह जहां जाऊं
नहीं नहीं, वो उसमें उसमें जनरल साहब बाद में आएंगे। वो जो मोहम्मद बिन सलमान का जो बात कर रहे हैं उसको नाम दिया हुआ है विजन 2030। वो विजन 2030 में बाद में बात करूंगा।
रिलेटेड
मुझे पहले ये जो कुर्बतें हैं जो फौजी और बड़े स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक हैं, सऊदी अरेबिया ने आपके साथ स्ट्रेटेजिक काउंसिल नहीं बनाई, उन्होंने इंडिया के साथ बनाई, उनके जो से एग्रीमेंट्स हो रहे हैं उस पर जरा मुझे बताएं।
रिलेटेड कर लेने नहीं नहीं मैं आ रहा हूं मालिक जी जी बात देखिए, जब आप वहां पे इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करेंगे, इतना बड़ा कुछ अपने एक बास्केट में डालेंगे, तो आपको और चीजों पे वो बख्श देंगे। आपको दूसरी की तरफ भी थोड़ा थोड़ा उनके कहीं ना कहीं स्पेस देनी होगी। ताल्लुकात सिर्फ एक चीज पे नहीं आपके साथ वो रखेंगे कि आप माल कमा के यहां से जाते रहे तो कोई कहानी और आपसे नहीं होगी, ये नहीं होगा। आपको पॉलिटिकल साइड, मिलिट्री साइड पे वो इंडिया की प्रेफरेंसेस है, वो आपको थोड़ा बहुत घसीटेंगे।
मसलन मसलन क्या प्रेफरेंसेस?
और अगर उनके चले जाते हैं, एक सेकंड, अगर उनके चार चार ऑफिसर उनके अगर ट्रेनिंग के लिए वहां चले जाते हैं और 10 15 20 हमारे भी हर अदारे में आते हैं, तो इसमें इसमें आप क्या कर सकते हैं, ये इसमें गलती क्या है? हमारी मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशनशिप बड़ी मुख्तलिफ है। जितना पाकिस्तान का मुसलमान सिपाही उसको अपना मजहबी फरीजा समझ के डिफेंड करता है, और, और दुनिया का कोई मुसलमान मुल्क में नहीं।
इंडियन मीडिया, अच्छा जनरल साहब, मैं इंडियन मीडिया में देख रहा था, इंडियन मीडिया में ये भी स्पेकुलेशन चलाई जा रही है कि जी इंडियन आर्मी चीफ ने वहां ये भी बात की कि जहां आपने पाकिस्तान के सोल्जर्स लिए हुए हैं वहां पे आप इंडियन यूनिट्स भी ला सकते हैं इन मजहबी मुकाम वहां पे जो मुसलमान होंगे। मतलब ये एक अजीब सी स्पेकुलेशन है, लेकिन ये बात होना ही आज से आज से कुछ अर्सा पहले तक इट वाज अनथिंकेबल कि ऐसी कोई बात भी सोच भी सकता है।
पे
ये चीज बातें तो हो रही है ना।
ये बात आपकी ये बात आपकी ठीक है, लेकिन उसमें मसला क्या है कि उनके पास प्योर आर्मी ये मुसलमान यूनिटें उनकी नहीं है। मुसलमान तो बड़े गिनती के लोग हैं वहां पे, वो कैसे?
तो गाइस आपने वीडियो देखा, वीडियो अब यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा अमजद शोएब जो पाकिस्तान की रिटायर फ़ौज का मतलब पाकिस्तान की फ़ौज का हिस्सा रह चुका है और अभी रिटायर है, शायद इंडिया में ये कैदी भी रह चुका होगा और इंडिया के ख़िलाफ़ ये तीनों बार हारा हुआ सैनिक भी रहा होगा। ये इस तरीके की बेवकूफ़ाना करी बातें करता है कि बोलता है कि अगर यूएई को फ़ौजियों की ज़रूरत पड़ी और वो मुस्लिम फ़ौजी मांगते हैं तो भारत के पास मुस्लिम फ़ौजी ही नहीं है। आप समझ सकते हैं कितना बेवकूफ़ इंसान है ये। इसे इंडिया की फ़ौज के बारे में कुछ भी अंदाज़ा ही नहीं है। इंडिया में कितने मुस्लिम फ़ौजी भी काम करते हैं, कितने सिख फ़ौजी भी काम करते हैं, कितने क्रिश्चियन भी काम करते हैं, कितने सारे डिफरेंट टाइप के फ़ौजी काम करते हैं। इसको ये भी नहीं पता होगा कि जो उन्नीस सौ इकहत्तर में इन्होंने सरेंडर किया था, उसमें इंडियन आर्मी को लीड कौन कर रहा था? जनरल मानेकशॉ के बारे में भी इन्हें कुछ नहीं पता होगा, उनके धर्म के बारे में भी कुछ नहीं पता होगा। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, इतने बेवकूफ़ इंसान हैं ये लोग। ये लोग केवल बस काफिर को काफिर ही समझते हैं और कुछ नहीं समझते। मतलब इनके हिसाब से मुसलमान और दूसरा काफिर, बस इस तरीके की बातें करते हैं। हालांकि आपने इन पैनलिस्टों में कुछ पैनलिस्टों को सुना, इन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि अब आपको जो भारत से कंपैरिजन करने की आदत है, उस आदत को आपको छोड़ना पड़ेगा। आप आदत ये छोड़िए, भारत से कंपैरिजन करते करते आप कहीं के भी नहीं रह पाएंगे। भारत एक दुनिया की उभरती हुई सबसे बड़ी इकनॉमी और ग्लोबल ताकत है। भारत से आप तुलना अपने आप की ना करें। भारत की दुनिया को ज़रूरत है, दुनिया को भारत की ज़रूरत है। भारत से कोई भी देश अब पंगा लेना नहीं चाहेगा, क्योंकि जानता है भारत की पावर को, भारत की मार्केट को। इस तरीके की बातें करने वाले पैनलिस्ट डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो दिमागदार लग रहे थे as comparison to Amjad Shoaib. और इस पत्रकार ने भी अमजद शोएब को ज़बरदस्त तरीके से आईना दिखाया है। इस पत्रकार को बोला कि भाई ये तो जो मुस्लिम फौजी हैं वो सऊदी अरेबिया और उनके बीच का रिलेशनशिप है, आपको क्या पता। मतलब डेफिनेटली इसने आईना दिखाया। और आपने देखा कि अभी सऊदी अरेबिया गए थे पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी, और क्या ज़बरदस्त अपना कटवा कर आए हैं। इनका इतनी वहाँ पर बेइज्जती हुई है। ये अपने जो पाकिस्तानी लोग हैं जिनको वीज़ा नहीं मिल रहा है, जिनको वर्क परमिट नहीं मिल रहा है, उन वर्क परमिट को एक्टिवेट कराने के लिए गए थे। मतलब वो फिर से स्टार्ट कराने के लिए, फिर से चालू कराने के लिए गए थे। और वो काम तो इनसे वहाँ पर हुआ नहीं, उन्होंने इनको भाव ही नहीं दिया। वहाँ के बड़े-बड़े ऑफिशियल ने इनसे मिलने से ही मना कर दिया। और उसके बाद हुआ क्या, इनकी हो गई वहाँ पर बेइज्जती, जिसके बाद इनके पास कोई रास्ता ना बचा। तो इन्होंने, इन्होंने, इन्होंने सोचा कि एक ही रास्ता है, भारत के ख़िलाफ़ कुछ बोल दो यहाँ पे बड़ा, तो पाकिस्तानी मीडिया में अपने को कुछ भाव मिल जाएगा। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंडियन के आर्मी, आर्मी को लेकर एक कमेंट में कमिटमेंट किया कि इंडियन आर्मी करेगी फिर से, भारत से होगी फिर से पाकिस्तान पर एक सर्जिकल स्ट्राइक, जो कि तीसरी सर्जिकल स्ट्राइक होगी। मतलब इन्होंने बोल भी दिया था कि तीसरी सर्जिकल स्ट्राइक भारत करने वाला है। और ये वही पाकिस्तान है जो अभी तक एक्सेप्ट नहीं करता कि भारत ने जो पिछली दो सर्जिकल स्ट्राइक की हैं। तो आप समझ सकते हैं इनके पास कोई कॉन्टेंट नहीं है। अब ये लोग भारत भारत करके पाकिस्तानी मीडिया में अपना काम चला रहे हैं। और अमजद शोएब इस तरीके के बेवकूफ़ अगर रिटायर फौजी पाकिस्तान आर्मी में रहें तो ये भारत के लिए इससे अच्छी बात कुछ भी नहीं है। क्योंकि आप अगर कंपैरिजन करें मेजर गौरव आर्य और अमजद शोएब का, तो आप देख सकते हैं कि मेजर गौरव आर्य के पास कितना नॉलेज है और इस बेवकूफ़ को इतना भी नहीं पता कि इंडियन आर्मी में मुस्लिम फौजी गिनती के चार पाँच हैं। ऐसी बातें करता है बेवकूफ़। और आपने देखा कि जो दूसरे पैनलिस्ट उन्होंने बताया कि इंडियन लेबर इतनी स्किल है कि स्किलफुल है कि पाकिस्तान के लेबर उनके सामने टिकते ही नहीं। इंडिया की लेबर की ज़रूरत है उनके, इंडियन के वर्क, इंडियन वर्कर्स की ज़रूरत है सऊदी अरेबिया, यूएई को। पाकिस्तानी लेबर वहाँ जाकर ईंट गाड़ा का काम करेगी और उसके अलावा इनसे कुछ आता नहीं है। Skillful labour, skillful engineer, skillful doctor, इनकी ज़रूरत है सऊदी अरेबिया और यूएई को भारत की। और आपको पता भी होगा यूएई और सऊदी सऊदी अरेबिया तो नहीं, यूएई में जो ज़्यादातर पॉपुलेशन है वहाँ की सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन इंडियन है। वहाँ के लोकल से भी ज़्यादा इंडियन लोग वहाँ पर रहते हैं। उसके बाद पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और फिर लोकल, आप समझ सकते हैं कितना दबदबा है इंडिया का। यूएई दुबई को बिल्ड करने में इंडिया का कितना बड़ा हाथ रहा है आपको पता होगा। हालांकि उसमें हाथ तीनों देशों का रहा है, भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान, लेकिन इसमें ज़्यादातर जो योगदान रहा है वो इंडिया का रहा है, आपको पता है। तो इस तरीके से यूएई और सऊदी अरेबिया भारत की हैसियत समझते हैं, जो कि पाकिस्तानी जो बिल्कुल गलत फहमी में बचपन से जी रहे हैं। अच्छा है ये ऐसे ही जीते रहे हैं बचपन से और गलत फहमी का शिकार ही रहे। आपको पता है इनको मुस्लिम उम्मा का लीडर बनने का बड़ा शौक़ था, तो इमरान खान ने टर्की से बड़े क्लोज रिलेशनशिप की है और मलेशिया के साथ मिलकर ये अपना एक इस्लामी ग्रुप बनाना चाह रहे थे, जिसके बाद सऊदी अरेबिया का एक्शन का रिएक्शन तो आना था। आपको पता है सऊदी अरेबिया ओआईसी में डोमिनेटेड करता है और सऊदी अरेबिया नहीं चाहता कि उसके अगेंस्ट कोई मुस्लिम उम्मा का नया ग्रुप बने, और टर्की से सऊदी अरेबिया डेफिनेटली बहुत हेट करता है। तो उस चक्कर में इन्होंने सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान की जो एड है और जो पुराना लोन है वो भी ज़बरदस्त तरीके से कट करना शुरू कर दिया। तो दोस्तों आपको बता दें इमरान खान को जो मुस्लिम उम्मा का लीडर बनना था वो बड़ा महंगा पड़ा और पुराने लोन वोन भी चुकाने पड़ गए और अब इनको तेल वेल मिलने में भी शायद दिक्कत जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं एंड। आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।